हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज जाबिर भाई ने Wajib Ali से मुलाकात की और Wajib Ali ने रिप्लाई में क्या बोला, आप पूरा वीडियो देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जाबिर भाई का साथ दीजिए। ठीक है दोस्तों, आप पूरा वीडियो देख के हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हमारे चैनल पर नई नई वीडियो आती रहती हैं मेवात से जुड़ी हुई।
और थोड़ी मायूसी तो है कि पचास दिन से हम कोई भी मुजरिम को या संदिग्ध को या आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर पाए। अब उसके पीछे सबके अपने तर्क हैं, अपने अपने कारण हैं, पर रिजल्ट ये है कि हम लोग नाकामयाब हैं अब तक। आ, हमारी आज भी आई जी साहब से एस पी साहब से मुलाकात हुई थी। हालांकि वो आश्वासन भी दे रहे हैं, वो कह रहे हैं हम कोशिश भी पूरी चल रही है, बहुत दिन तक तो काफ़ी अधिकारी वहीं डेरा डाले हुए हैं, लेकिन अभी कामयाबी नहीं मिल पाई, इस बात का अफसोस है। और निश्चित तौर पे मैं जब मेरा मौका लगेगा अभी मुख्यमंत्री जी से इस बारे में चर्चा करूंगा कि चाहे कुछ स्पेशल अलग से टीम को गठित करी जाए, कोई और उपाय निकाला जाए। अगर ऐसा होगा तो फिर तो न्याय मिल ही नहीं पाएगा ना। हम लोग हम लोग राजस्थान से बाहर चले जाएंगे अपराध करके और हम कभी न्याय दे ही नहीं पाएंगे अपनी जनता को। तो निश्चित तौर पे मैं पूरी कोशिश करूंगा इस इस बात को और मजबूती से रखा जाए और जो अपराधी हैं उन्हें कानून के दायरे में लाके उन्हें सख्त से सख्त सजा मिले, ताकि किसी और बहनों या बच्चों के सर से उनके भाई और बाप का साया ना उठे और अमन चैन बने और लोग फिर मजबूर ना हो कानून को अपने हाथ लेने में। क्योंकि जब कई बार कानून से जब यकीन उठ जाता है तो फिर फिर लोग कानून की नहीं मानते और अपने आप न्याय करने चलते हैं, उससे फिर अराजकता फैलती है और माहौल और खराब होता है। तो पूरी कोशिश रहेगी कि इंशाल्लाह इस बात को और मजबूती से आगे तक रखा जाए और कोई ऐसी तरकीब बने, कोई स्पेशल एस I T गठित हो, कोई स्पेशल टीम बने जो लोग वहां से लेकर आए।
ठीक है, इंशाल्लाह बस आगे।